ताइनगरी आगरे में गर्मी अपने प्रिचंड रूप पर है लगातार तापमान 46-47 डिग्री बना हुआ है ऐसा देखा गया था कि अगर कल की बात की जाए 24 गंटे पहले की तो बादल जरूर चाहे हुए थे लेकिन अनवान लगाया जारा था कि देर साम बारिश हो सकती है लेकिन बारिश नहीं हुई और आज फिर से नतीजा वही हुआ कि सुबह से ही कलक धूप सामने नजर आ रही है और गर्मी लोगों को परेशान करती नजर आ रही है टेंपरेशर 46-47 जगरी है और ऐसे मैं मैं समय एसन मेडिकल कोलेज में मौजुद हूँ और यहां पर आप अपनी पानी पॉटल लेके आ रहे हैं यह बता है सित्री गर्मी कीतनी पंड़ाई है इस है कि कि दिली थोड़ी है doesn't bigger पॉट gonna रही है लिए ऑनदर से के लाए है तो बहर के लाए पानी बोता है तो इससे ख्राइब बेर लाथजाती है है lubi घर्मी जादा आ है ने चलिए कुछ और लोग इंसे कोई और यह बताईए इस समय कि अरए गर्मी इस में बढ़े हो यह समय क्या है और अप्याव बार नहीं है और भाणे के ठंडे पानी को नहीं है कोई प्याव पानी की प्रेशान होता हो अपनी बोतल संग लाती है पीथे कि अपनी बोतल साथ में लेकर आए हुए है कितनी गर्मी है बहुत जाद है कि सास लेड़ा उसको लेड़ा तो पाने पीने की कोई प्रवस्ता है नहीं कुछ नहीं अच्छा अंदर की जनल से बढ़ा हुगा आपने गर्से लेगा है यह अंदर लेका है और लगातर हम आपको दिखा भी देख लिजी आप यह बीड़ जो है वो गर्मी से जो लोग परिशान है पीड़ित है बीमार होते हैं उन लोगों की भीड़ है और लगातारों पीड़ी में संक्रावी बढ़ रही है ऐसे मैं तीमारदारों को अगर विवस्ता नहीं बात होती है और विवस्ता कहीं पर भी कोई भी सोथ यहां नजर नहीं आ रहा है जिससे की थोड़ी बहुत तरावट मिल से कि तमाम लोग अपने हाथों में बोतल लेते हुए जरूर नजर आ जाएंगे देखिए अंकल आ रहे हैं से बात कर लेते हैं और यह बहुत हाराम था आज भाएंकर गर्मी त बादल चाहिए लगता था कि पानी पड़ेगा लेकिन पड़ा नहीं तो आग्रहां बहुत ज्यादा है अजिसे अंदर है पानी बार यहां बार तो मेरे को नहीं पता लाएं तो पहली बार अदर आया हूँ लेकिन अंदर प्याव है बहुत बढ़ी आ अच्छा है अगर बाहर देखा जाए तो बाहर की तरब कोई भी प्याओ जो है वो नजर नहीं आती है जो तीमारदार लोगों के साथ आते मरीज तो अंदर एडमर्ट चला जाता है वहां जबानी पी सकता है लेकिन तीमारदारों के लिए कोई भी विवस्ता नजर नहीं आती है और ऐसी जब भीशल गर्मी पड़ रही हो तो लोगों के लिए एक बड़ा परिशानी के संकट कड़ा हो जाता है मनुष के साथ आगरा सिवीरी दुबे नीज इस्ट प्रदेश